Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे DENTAL INFECTION के बारे में कि जिसको हम कहते हैं इन्फेक्शन ऑफ ए टूथ। तो ये कंडीशन को किस तरह से हम प्रॉपरली मैनेज करेंगे, मतलब कि उसके मैनेजमेंट और TREATMENT हम सीखेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो आज का हमारा मेन टॉपिक है कि जो दांतों के अंदर जो संक्रमण होता है ये होने का कारण क्या होते हैं, लक्षण क्या होते हैं और किस तरह से ये कंडीशन का हम इलाज करेंगे। तो सीखते हैं डिटेल में ये VIDEO LECTURE के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being 2 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं DENTAL INFECTIONS के बारे में। तो DENTAL INFECTION मतलब कि ऐसा इन्फेक्शन की जो स्पेशली हमारे ओरल कैविटी के अंदर रहे, ये दांत मतलब कि हमारे टूथ और ये जो गम्स होते हैं कि जिसको हम मसूड़े कहते हैं, तो मसूड़े और दांतों के अंदर जो इन्फेक्शन होता है उसको हम कहते हैं DENTAL INFECTION। और उसको हम किस तरह से आइडेंटिफाई करें, किस तरह से उसको डायग्नोस करें, तो सबसे पहला पॉइंट समझिए कि पेन होना या फिर इन्फ्लेमेशन होना। कहाँ पे? तो टूथ एंड गम्स के आसपास या फिर उनके अंदर आपको देखने को मिलेगी कि वहाँ पे सूजन हुई है या फिर आपको काफ़ी पेन हो रहा है। दूसरी कंडीशन देखें तो टूथ जो डीके और इन्फेक्शन कि जो दांतों के अंदर हम देखते हैं कि कैविटीज़ वगैरह देखने को मिलती है, टूथ एक्सट्रैक्शंस वगैरह स्टार्ट होते हैं, तो ऐसा आपको देखने को मिलता है। तीसरी कंडीशन हम देखें तो फीलिंग ऑफ थ्रॉम्बिंग पेन, इतना ज़्यादा आपको पेन होगा कि आप टॉलरेट भी ना कर पाए, इतना ज़्यादा आपको दांतों के अंदर दर्द होगा। चौथा कंडीशन देखें तो स्वॉलिंग, स्वेलिंग इन और around your tooth and gums, कि टूथ एंड गम्स का ये जो हम रीजन्स देख रहे हैं तो वहाँ पे आपको सूजन देखने को मिलेगी, इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगा, शार्प पेन होगा कि जब आप टच करते हैं वहाँ पे या फिर बाइट करते हैं, कि जब जो कि खाना खाते वक्त जो आप बाइट करते हैं तो भी आपको काफ़ी दर्द होगा, शार्प पेन होगा। और छठा पॉइंट देखें कि जब आप ठंडा पानी पीते हैं तब भी आपको काफ़ी जो है वो दर्द होगा दांतों के अंदर, कि जब ये ठंडा पानी आपके टूथ को टच करेगा तो कि आपको जो है वो काफ़ी पेन होगा। तो ये अलग-अलग जो कंडीशन से आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं, डायग्नोस कर सकते हैं condition of a DENTAL INFECTION। फिर सातवां कंडीशन हम देखें तो even pain during the eating food, कि खाना खाते समय भी आपको दांत के अंदर काफ़ी दर्द होता है और खाना खाने के बाद तो ये दर्द कई बार और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये है DENTAL INFECTION का बेसिक कॉन्सेप्ट। तो अब समझते हैं अब क्या होगा कि जो DENTAL INFECTION है उसके कारण आपकी ये जो टूथ है उसकी एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी जो है वो चेंज होती है, मतलब कि उसके स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस के अंदर चेंजेस होने, होने लगते हैं कि जब आपको कोई DENTAL INFECTION होता है तो सबसे पहले समझिए कि इनेमल डैमेज होना, कि ये दांतों का सबसे ऊपर का जो लेयर होता है कि जो क्राउन कहा जाता है, तो एनाटॉमिकली ये पोर्शन क्राउन कहा जाता है कि जिसके अंदर ये ऊपर का जो पोर्शन है कि जो आप देख सकते हैं कि ये जो इनेमल का पोर्शन आप देख सकते हैं, डेंटिन है, पल्प है, तो यहाँ पे स्पेशली जो ऊपरी परत है कि जिसको इनेमल कहते हैं, तो इनेमल जो है वो डैमेज होता है। दूसरा हम देखें तो टूथ इरोजन एंड डीके, कि टूथ का धीरे धीरे इरोजन होना स्टार्ट होता है, डीके होना स्टार्ट होना स्टार्ट होता है, एक्सट्रैक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब कि जो सडन की जो क्रिया हम कहते हैं कि दांत जो है वो धीरे धीरे सड़ने लगते हैं, ऐसे कंडीशन भी फॉर्म होती है कि ये इन्फेक्शन को समझो कि आप ट्रीट नहीं करते तो आपके दांतों के अंदर जो सड़न है वो और ज़्यादा जो है वो फैलती है। तो स्टेप बाय स्टेप देखो कि समझो कि इन्फेक्शन जब होता ही है तो सबसे पहले तो ये ऊपरी परत जो है वो इनेमल वहाँ पे असर होती है, फिर वहाँ से ये जो टूथ समझो कि यहाँ से इनेमल भी डैमेज हुआ है तो ये इन्फेक्शन नीचे की ओर फैलता जाएगा, तो वहाँ से वो डेंटिन तक आ जाता है, डेंटिन से ये जो पल्प का रीजन है वहाँ पहुँच जाएगा, और फिर ये इन्फेक्शन आप ट्रीट नहीं करते तो नीचे रहे ये जो रूट होते हैं कि जिसको रूट कैनाल कही जाती है और नर्व एंड ब्लड वेसल्स होती है, वहाँ तक आपका ये इन्फेक्शन जो है वो फैल सकता है। तो शुरुआत कहाँ से होती है? इनेमल डैमेज से, फिर टूथ इरोजन एंड डीके मतलब कि सडन होना शुरू हो जाती है, वहाँ पे दांत सड़ने लगते हैं। तीसरी कंडीशन अब वहाँ पे सडन हो जाती है तो वो सडन के कारण कैविटीज़ हो जाती है दांतों के अंदर, कि यहाँ पे समझो कि इतने पोर्शन में कोई कैविटी हो चुकी है तो वो कैविटी के अंदर क्या होगा, आप खाना जो आप कुछ खाते हैं तो वो वहाँ पे फंस जाता है और वो समझो कि काफ़ी लंबे समय तक रहता है, तो वहाँ पे फिर काफ़ी सारे जर्म्स जो हम कहते हैं, बैक्टीरिया जो कहते हैं कि वो जो है वो डेवलप होते हैं और वो बैक्टीरिया फिर धीरे धीरे दांतों के अंदर इन्फेक्शन करना चालू कर देते हैं और वो इन्फेक्शन काफ़ी नीचे तक फैलता है। फिर क्या होगा कि क्राउन तो चलो डैमेज हुआ है, फिर अब रूट का डैमेज होना स्टार्ट होता है और उसमें स्पेशली जो सपोर्टिंग हम कहें तो गम्स के अंदर इन्फेक्शन होता है कि जो हमारे मसूड़े होते हैं और जितने मसूड़े मजबूत होते हैं उतने दांतों की भी हम कहते हैं कि मजबूती रहती है, तो वहाँ पे सूजन हो जाती है और कुछ डिसीज़ के अंदर, कुछ इन्फेक्शंस के अंदर ये गम्स जो है वो सॉफ्ट भी हो जाते हैं, जिसके कारण आपके जो दांत है वो हिलने लगते हैं। पांचवा कंडीशन देखें तो डैमेज ऑफ ए पल्प, कि ये जो पल्प है कि आप ये ये वाला पोर्शन देखिए कि ये वाला जो पल्प कि वहाँ पे आप ये जो रूट कैनाल थ्रू आई हुई ब्लड वेसल्स और ये जो न्यूरॉन्स है वो देख सकते हैं, तो वहाँ पे भी डैमेज होता है, डेंटिन भी डैमेज होता है and damage of nerves and blood vessels. तो शॉर्टली हम समझे तो tooth infection के कारण क्या होता है कि आपकी ये जो टूथ की एनाटॉमी जो है वो कम्प्लीटली जो है वो डैमेज होने लगती है कि अगर आप इनिशियल स्टेज में इसका इलाज नहीं करवाते तो आगे जाके ये एनाटॉमी और ज़्यादा जो है वो ख़राब हो सकती है, मतलब कि स्ट्रक्चर एंड फंक्शन जो है वो चेंजेस होते हैं DENTAL INFECTION होने के बाद। अब जानते हैं उसके रीज़न के कौन से ऐसे अलग अलग रीज़न है कि जिसके कारण आपको ये कंडीशन में से गुजरना पड़ता है DENTAL INFECTION के। तो सबसे पहले है बैक्टीरिया, कि bacteria are the most common for reason behind the dental infection. कि ऐसा कहा जाता है कि जो हम कुछ खाना खाते हैं तो कई बार समझो कि आप अच्छे से खाना खाने के बाद ब्रश नहीं करते, या फिर सुबह उठकर अच्छे से ब्रश नहीं करते, या फिर जो कहा जाता है कि दिन में दो बार जो है वो मिनिमम आपको ब्रश करना चाहिए कि जिससे हमारे दांत जो है वो साफ रहे, ओरल कैविटी प्रॉपर क्लीन रहे, वहाँ पे हाइजेनिक कंडीशन बनी रहे। बट हम क्या करते हैं कि कई बार प्रॉपर जो है वो केयर नहीं करते, तो जो कुछ खाना वगैरह के खाना खाते हैं तो उसके पार्टिकल्स यहाँ पे आप देखो तो जमा हो जाते हैं। अब वो पार्टिकल्स के अंदर क्या होता है, बैक्टीरिया के बैक्टीरिया डेवलप होते हैं फिर लंबे समय के बाद। तो जर्म्स जो डेवलप होते हैं वो अपनी फर्मेंटेशंस के प्रोसेस करते हैं और फर्मेंटेशंस के प्रोसेस करके वो अपनी ग्रोथ करते हैं, और जितने बैक्टीरिया की ग्रोथ ज़्यादा हो जाएगी तो वो फिर यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे बैक्टीरियल इन्फेक्शन। तो जिसके कारण क्या होगा कि सबसे पहले वहाँ पे सूजन जैसा आपको देखने को मिलेगा, टूथ के अंदर इरोजन्स देखने को मिलते हैं। तो जैसे हमने अभी कंडीशन समझी उस तरह से टूथ जो है वो डैमेज होना स्टार्ट हो जाते हैं, उसके एनाटॉमी फिजियोलॉजी चेंज होने लगती है। तो बैक्टीरिया जो है वो सबसे मोस्ट कॉमन रीज़न है, और वो बैक्टीरिया कहाँ से आते हैं तो कुछ बैक्टीरिया तो ओरल कैविटी के अंदर प्रेजेंट होते हैं, बट जब हम प्रॉपर हाइजेनिक कंडीशन मेंटेन करते हैं तो प्रॉपर हाइजेनिक कंडीशन मेंटेन करने से वो बैक्टीरिया वहाँ से जो है वो नष्ट हो जाते हैं। बट जब आपका डेंटल हाइजीन कंप्लीटली पुअर है, पुअर डेंटल हाइजीन है कि आप अच्छे से केयर ही नहीं करते आपके दांतों की, तो आपको बार बार जो है वो डेंटल इन्फेक्शंस होंगे। Not brushing your teeth two times a day, कि मिनिमम दिन में दो बार तो आपको ब्रश करना ही चाहिए कि जिससे ओरल कैविटी जो है वो आपकी क्लीन रहे, और ओरल कैविटी क्लीन रहेगी तो आपके दांत, मसूड़े वगैरह भी अच्छे से जो है वो क्लीन रहेंगी। इवन आपको टंग भी आपको अच्छे से क्लीन करनी चाहिए। फिर आपके खाने के अंदर शुगर वाली डाइट काफ़ी ज़्यादा है, हाई शुगर डाइट, मतलब कि आप जो है वो एक्सेसिव स्वीट जो है लेते हैं खाने के अंदर, कि ईटिंग एक्सेसिव स्वीट वो भी रीज़न बनता है ये DENTAL INFECTION के लिए। बिकॉज ये जो बैक्टीरिया होते हैं उनको सर्वाइवल के लिए एक तो शुगर चाहिए, तो जब आप एक्सेसिव ये स्वीट लेते तो उनसे उनको शुगर मिल जाती है। और साथ में समझे कि आप डेंटल हाइजीन नहीं रखते तो भी उनको फेवरेबल कंडीशन मिल जाती है अपनी मल्टीप्लिकेशन करने के लिए। और छठी बात तो ड्रिंकिंग सोडा। अब सोडा लेने से क्या होता है कि ये ऊपरी परत है इनेमल, वो जो है वो धीरे धीरे डैमेज होती है सोडा के कारण। फिर वहाँ पे ये जो इनेमल डेवलप डैमेज होता है तो धीरे धीरे वो वहाँ पे इरोजन्स भी कई बार देखने को मिलते हैं, एब्सेसिस डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं, एक्सट्रैक्शंस होना चालू हो जाते हैं। तो ये सब प्राइमरी रीजंस बनते हैं DENTAL INFECTION के लिए। कुछ सेकेंडरी रीजंस हम देखें तो सेंसिटिव टीथ, क्या आपके टीथ काफ़ी सेंसिटिव है तो भी आपको DENTAL INFECTION हो सकता है। गम डिसीजेज आपको हुई थी कोई, या फिर विटामिन सी की डेफिशिएंसी थी आपकी बॉडी के अंदर, तो विटामिन सी की डेफिशिएंसी से हमें पता है कि जो स्कर्वी नाम का रोग होता है, तो विटामिन सी की डेफिशिएंसी है कि जिसको कई बार हम गम डिसीज भी कहते हैं, फिर स्कर्वी भी कहते हैं। तो स्कर्वी के जो पेशेंट्स होते हैं उनको भी DENTAL INFECTION जो है वो काफ़ी आसानी से लग जाता है। फिर इम्पैक्टेड टूथ, ये यहाँ पे देखो ये दो डायग्राम के अंदर कि ये टूथ नंबर वन और ये दूसरा टूथ, ये दोनों के बीच में क्या हो रहा है, इम्पैक्ट हो रहा है। इम्पैक्ट इसलिए because दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, टच हो रहे हैं। तो ये वाला जो टीथ है कि जो थोड़ा आप बेंड हुआ देख सकते हैं, तो ये क्या करेगा कि कंटिन्यूसली ये वाले टीथ ऊपर कि नंबर दो वाला जो टीथ है वो एक ऊपर प्रेशर डालता रहेगा। उसी तरह से यहाँ पे आप ये नंबर दो और ये इसको नंबर वन करे कहे तो ये टूथ अब यहाँ पे क्या कर रहा है, इस तरह से प्रेशर कर रहा है। तो जिसके कारण ये जो नीचे ये जो एक नंबर वाले टूथ का जो रूट है वो आप देखो तो यहाँ पे रूट कैनल को डैमेज कर रहा है, वो उसके प्रॉपर रूट को डैमेज कर रहा है और साथों साथ वहाँ रही ब्लड वेसल है न्यूरॉन्स को डैमेज करेगा और यहाँ पे आपको फिर होगा इन्फेक्शन। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि जो भी पर्सन है उसको पहले तो पेन काफ़ी होगा, काफ़ी शार्प पेन कि आप टॉलरेट भी ना कर पाओ उतना ज़्यादा आपको पेन होगा। वहाँ पे सूजन हो जाएगी, पस फॉर्मेशन भी हो जाता है कई बार, टूथ डीके होना स्टार्ट हो जाता है, एब्सेसिस होते हैं एंड कई बार जो है वो क्रैकिंग भी देखने को मिलती है टूथ के अंदर। तो ये सब रीजंस के कारण हो जाता है आपको DENTAL INFECTION. फिर समझे उसके साइन एंड सिम्टम्स। तो tooth infection होने के कारण जब भी बॉडी के अंदर कोई इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ होती है, तो जो फीवर वाले लेक्चर लेक्चर में मैंने आपको जो समझाया था कि जब भी बैक्टीरिया बॉडी के अंदर डेवलप होते हैं तो ये एक प्राइमरी सिम्टम डेवलप होता है कि फीवर होना। तो पर्सन को फीवर हो सकता है, फिर टूथ पेन हो सकता है कि दांतों के अंदर दर्द होना शुरू हो सकता है, सीवियर परसिस्टेंट थ्रॉम्बिंग Toothache, कितना टूथ पेन होगा कि आप उसको टॉलरेट भी ना कर पाओ। सेंसिटिविटी आपको हो जाएगी गर्म या फिर ठंडे टेम्परेचर से, कि आप समझो कि कोई गर्म चीज़ भी लेते हैं कि लाइक आप टी लेते हैं और वो थोड़ी गर्म है और वो टी समझो कि यहाँ पे टच होती है टूथ को तो भी आपको पेन होगा। उसी तरह से समझो कि आप कोई कोल्ड ड्रिंक लेते हैं, ठंडा पानी लेते हैं तो भी आपको जो है वो टेम्परेचर की सेंसिटिविटी हो जाएगी टूथ के ऊपर। फिर सेंसिटिविटी टू प्रेशर और चीविंग और बाइटिंग, क्या आप समझो कि चबाते हैं तो भी आपको पेन होगा, थोड़ा बहुत प्रेशर आता है तो भी पेन होगा, और जो खाना खाने खाते वक्त जो हम बाइटिंग करते हैं उसमें भी आपको पेन होगा। फिर इसके कारण क्या होगा कि जो ओरल कैविटी के अंदर यहाँ पे सूजन हो चुकी है टूथ एंड गम्स के आसपास, तो वो सूजन आपके चेहरे पे भी देखने को मिलेगी और आपके चिक्स के पोर्शन के ऊपर। तो ये साइन एंड सिम्टम्स बनते हैं DENTAL INFECTIONS के। अब समझते हैं उसके TREATMENT अच्छे से। तो tooth infection या फिर DENTAL INFECTION के जो TREATMENT है उसके लिए मैंने यहाँ पे आपके लिए टोटल सिक्स स्ट्रेटजीज बनाई है कि ये छः उपाय करने से DENTAL INFECTION जो है वो क्योर हो सकता है। तो पहला ऑप्शन है हमारे पास पेन रिलीवर्स मेडिकेशंस का, कि जो टूथ पेन के लिए है कि सबसे पहले ये कंडीशन को जब हमें मैनेज करने की पर्सन को काफ़ी पेन हो रहा है तो सबसे पहले पेन जो है वो कम करवाना ज़रूरी है। तो उस वक्त हम पेन किलर्स मेडिकेशंस या फिर जो पेन रिलीवर्स हम कहते हैं उनका सहारा लेंगे। दूसरा हम देखें तो जो इन्फेक्शन हुआ है उसको कम करने के लिए, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको रिड्यूस करने के लिए ज़रूरत पड़ेगी एंटीबायोटिक्स की। तो सेकंड हम पेन रिलीवर्स के साथ पेशेंट को एंटीबायोटिक मेडिकेशन देंगे। तीसरी कंडीशन रहती है कि डेंटल एनाल्जेसिक जो कही जाते हैं मेडिकेशन स्पेशली वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। चौथा कि जो सॉल्ट वाटर को यूज़ करके आपको गार्गलिंग करना है। पांचवा जो है वो कोल्ड कॉम्प्रेस की एक टेक्निक यूज़ कर सकते हैं कि लाइक यहाँ पे आपको पेन हो रहा है तो वहाँ पे कोल्ड कॉम्प्रेस आप कर सकते हैं कि जो आइस वाटर बैग आती है वो समझो कि जहाँ पे आपको सूजन देखने को मिलती है चेहरे के ऊपर, जिस एरिया के अंदर आपको पेन हो रहा है तो वहाँ पे ये कोल्ड कॉम्प्रेस रख सके भी आप जो है वो सिम्टम्स में से रिलीव पा सकते हैं। और छठा ऑप्शन रहता है कि ऊपर के पांचों ऑप्शन आपने ट्राई कर लिए बट फिर भी अभी तक DENTAL INFECTION अच्छे से ट्रीट नहीं हो रहा, तो उस वक्त आपके पास सर्जरी के ऑप्शन रहते हैं। तो सर्जरी के अंदर टूथ रिमूवल या फिर वहाँ पे जो कैपिंग करते हैं वो करवा सकते हैं आप, या फिर उससे भी नहीं होता तो फिर आरटीसी की जो रूट कैनाल TREATMENT जो हम कहते हैं, तो ये सब हमारे पास ऑप्शन रहते हैं DENTAL INFECTIONS के TREATMENT एंड मैनेजमेंट के अंदर। तो शुरुआत करते हैं एनाल्जेसिक्स के, कौन से एनाल्जेसिक आप यूज़ करेंगे। तो नॉन ओपिएड एनाल्जेसिक के अंदर आप सिंपल पैरासीटामोल भी यूज़ कर सकते हैं। फिर जो ओवर द काउंटर अवेलेबल दूसरे जो मेडिकेशन है non steroid anti inflammatory drugs में से, जैसे कि आप एस्पिरिन यूज़ कर सकते हैं, नेप्रोक्सेन यूज़ कर सकते हैं, आइबुप्रोफेन यूज़ कर सकते हैं कि जो ओवर द काउंटर आसानी से मिल जाते हैं। फिर दूसरे हम देखें एनाल्जेसिक या फिर पेन किलर्स के अंदर तो एसिक्लोफेनेक, तो ये सबसे काफ़ी असरदार साबित होते हैं एसिक्लोफेनेक कि ये जो पेन किलर का काम करते हैं ये medication, specially non steroid anti inflammatory drugs के अंदर पेन किलर के अंदर एसिक्लोफेनेक और ये नीचे देख रहे हैं आप डाइक्लोफेनेक, दोनों काफ़ी फेमस हैं। तो ये क्या करते हैं कि हमने जब सीखा था नसेड्स के बारे में, तो जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल मेडिएटर्स, सूजन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो मेडिएटर्स होते हैं, उनकी एक्टिविटी को बंद कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं उनका रिलीज की, जिससे आपका रेडनेस जो है, स्वेलिंग वगैरह है, सूजन वगैरह है, वो कम हो जाती है। उसी तरह से डाइक्लोफेनेक भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर ऑप्शन है हमारे पास एंटीबायोटिक्स के। तो एंटीबायोटिक्स के अंदर सबसे ज़्यादा पॉपुलर हम कहें तो एमोक्सिसिलिन एंड पोटेशियम क्लेवुलेनेट के जो टैबलेट है वो काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं DENTAL INFECTIONS के अंदर, कि जो रिड्यूस करता है DENTAL INFECTIONS को। तो जो एमोक्सिसिलिन हम देखें तो वो पेनिसिलिन क्लास का एंटीबायोटिक मेडिकेशन कहा जाता है। तो एमोक्सिसिलिन की तरह ही जो एम्पीसिलिन है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। And their anti microbial activity reduce the amount of the bacteria causing the pain, कि बैक्टीरिया जो इन्फेक्शन करवा रहे हैं और वो इन्फेक्शंस के कारण होने वाले पेन को कम करने के लिए हम ये एंटीबायोटिक यूज़ कर सकते हैं। फिर एंटीबायोटिक्स के अंदर समझे कि पेनिसिलिन पेशेंट्स को सूट नहीं करते, बिकॉज कुछ लोगों को पेनिसिलिन की एलर्जी होती है, हाइपर सेंसिटिविटी होती है। तो दूसरा ऑप्शन रहता है हमारे पास सेफालोस्पोरिन्स का। तो सेफालोस्पोरिन्स के अंदर सेफ्ट्रिएक्सोन करके है, सेफेपाइन है, सेफेक्सिम वगैरह है, तो वो आप यूज़ कर सकते हो। और काफ़ी समझो कि पेन है पर्सन को तो सेफेपाइन के इंजेक्शन भी उसको लगा सकते हैं कि जिससे रिड्यूस करवा सकते हैं आप इन्फेक्शन और वो काफ़ी जल्दी उसका संक्रमण जो है वो आप कम कर सकते हैं। फिर बात करें एंटीबायोटिक्स के अंदर ही दूसरे मेडिकेशन की, जो कुछ पेशेंट को समझो कि आगे सेफालोस्पोरिन भी सूट नहीं, बिकॉज कुछ लोगों को पेनिसिलिन की एलर्जी होती है तो उनको सेफालोस्पोरिन भी सूट नहीं करते, तो उनके लिए ऑप्शन रहता है मेट्रोनिडाजोल के टैबलेट्स का। तो मेट्रोनिडाजोल जो है वो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करता है, तो उसी तरह से ये tooth infection में भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर It sometime prescribe with penicillin in order to cover a larger variety of bacterial species. तो कई बार कॉम्बिनेशन में भी यूज़ किया जाता है या फिर पेनिसिलिन या फिर सेफालोस्पोरिन सूटेबल नहीं है तो उस वक्त आप मेट्रानिडाजोल पेशेंट को देकर उसकी TREATMENT कर सकते हो। और यूजुअली ये मेडिकेशंस में आप क्या करोगे तो पर्सन जो है वो डेली जो है वो एक एंटीबायोटिक लेता है और एक से ना हो तो ही फिर वो दिन में दो लेता है, वरना एक एंटीबायोटिक से जो है वो TREATMENT हो जाती है कि डेली वन लेता है एटलीस्ट सेवन डेज तक। तो इस तरह से one zero zero for seven days, तो सात दिन तक दिन में सिर्फ एक ही टैबलेट लेता है तो भी उसका जो इन्फेक्शन है वो कम हो जाएगा। फिर दूसरे कुछ एंटीबायोटिक्स हम देखें कि जो काफ़ी पॉपुलर है मार्केट के अंदर, तो वो भी टूथ इन्फेक्शंस के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एम्पीसिलिन भी यूज़ की जाती है एमोक्सिसिलिन के साथ, कि समझे कि एमोक्सिसिलिन पेशेंट को सूटेबल नहीं है तो उसका दूसरा ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है एमोक्सिसिलिन या फिर एम्पीसिलिन, दोनों में से कोई एक यूज़ कर सकते हैं आप। सेफिक्सिम भी अवेलेबल होते हैं और सेफिक्सिम सूट ना हो तो आपके पास ऑप्शन रहता है सेफ्ट्रिएक्सोन के। फिर एजिथ्रोमाइसिन आप देख सकते हैं कि एजिथ्रोमाइसिन भी यूज़ किया जा सकता है DENTAL INFECTIONS के अंदर। तो एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम के जो टैबलेट के सिर्फ तीन दिन तक पेशेंट लेगा तो भी उसका जो इन्फेक्शन है वो काफ़ी कम हो जाएगा। एजिथ्रोमाइसिन नहीं तो इरिथ्रोमाइसिन भी आप यूज़ कर सकते हैं। और फिर एक ऑप्शन रहता है कि ये सब एंटीबायोटिक का समझो कि रेजिस्टेंस है तो आप डॉक्सीसाइक्लिन भी पेशेंट को दे सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं एंटीबायोटिक्स के अंदर। तो अब आपके माइंड में सवाल ये होगा कि ये सभी एंटीबायोटिक लेने हैं या फिर कॉम्बिनेशन में लेने हैं, तो उसका आंसर है कि ओनली वन, कि अभी तक जो हमने डिस्कस किए उसमें से कोई भी एक, कि समझो कि कोई पेशेंट को आप एजिथ्रोमाइसिन देते हैं तो फिर दूसरा कोई एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एजिथ्रोमाइसिन वो तीन दिन लेगा तो भी उसका इन्फेक्शन जो है वो कम हो जाएगा। एजिथ्रोमाइसिन चलो उसको नहीं ज़रूरत, या और एमोक्सिसिलिन से ही उसकी TREATMENT हो रही है तो फिर दूसरे मेडिकेशंस भी देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो हम देख रहे हैं उसमें से सिर्फ एक, ओनली वन ही सूटेबल रहता है उसके इलाज के लिए। फिर आ, ये जो हमने बात की कि पेन रिलीवर्स के साथ साथ एंटीबायोटिक, तो तीसरा एक प्रयोग आप कर सकते हैं इसी के अंदर, वो है डेंटल एनाल्जेसिक, और उसके अंदर सबसे पॉपुलर क्लव ऑयल। तो क्लव ऑयल की जो हर्बल MEDICINES कहते हैं हम, आयुर्वेदिक उपचार है ये टूथ पेन का। तो हर्बल के अंदर, आयुर्वेदा के अंदर कहा गया है कि जो क्लव है उसके अंदर रहा जो इंग्रेडिएंट यूजेल यूजेनॉल है उसके पास नेचुरल एनास्थेटिक एक्शन भी है और वो डेंटल एनाल्जेसिक का काम करता है।
तो क्या करता है कि it help and numb and reduce pain to as a toothache, कि Toothache के होने के लिए रिस्पॉन्सिबल जो पेन के सेंसेशन आपके ब्रेन तक जाते हैं तो वो कम कर देता है, कि जिसको हम कहते हैं help in numb and reduce the pain. तो उस तरह से ये यूजेनॉल काम करवाएगा कि जो क्लोव ऑयल के अंदर प्रेजेंट है। Eugenol also have a natural anti inflammatory property, कि नेचुरली एंटी इंफ्लामेटरी काम करेगा ये डेंटल एनाल्जेसिक के तौर पे। तो it may reduce the swelling and irritation in the affected area, कि जो एरिया के अंदर स्वेलिंग आपको देखने को मिलती है, इरिटेशन है, तो वहाँ पे आप ये क्लोव ऑयल जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो ये भी आपके पास एक ऑप्शन है। फिर जो सॉल्ट वाटर, कि थोड़ा गुनगुना पानी लीजिए, तो ये पानी के अंदर आपने थोड़ा वन टेबल स्पून फुल जितना डाला है सॉल्ट, तो ये सॉल्ट वाटर को जो यूज़ करके आपको करना है गार्गलिंग। तो swish and gargle the with salty water, और ये जो है वो आप दिन में दो तीन बार भी कर सकते हैं कि जब भी आपको ऐसा लगे कि थोड़ा पेन जैसा हो रहा है तो आप ये गार्गलिंग कर सकते हैं। और ये आपको स्पीट कर देना है, थूक देना है, उसको स्वेलो नहीं करना है। तो गार्गलिंग के अंदर हम जानते हैं कि सर यहाँ तक थ्रॉट तक ही उसको गार्गल करना होता है, उस फिर उसको जो है वो आप स्पीट कर देते हैं, मतलब कि उसको थूक देते हैं, तो वो करना है गार्गलिंग। पांचवा ऑप्शन कोल्ड कॉम्प्रेस, तो जो मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया कि ये जो आप देख रहे हैं कि वो है आइस वाटर बैग। तो आइस वाटर बैग आपको लेनी है, उसके अंदर क्रश किए हुए आइस भर देने हैं, और जो भी एरिया में आपको ऐसा दिख रहा है कि स्वेलिंग जैसे है आपको दिख रही है, सूजन देखने को रही है, पेन हो रहा है, तो वहाँ पे ये कोल्ड कॉम्प्रेस आप दे सकते हैं कि जिससे सूजन भी कम होगी और पेन सेंसेशन भी आपके कम होंगे। तो उसके लिए जैसे मैंने बताया, crush some ice and fill into the ice bag और ice into a wash cloth to be use as a cold compress. और यहाँ तक भी समझे कि ठीक नहीं हो रहा DENTAL INFECTION, तो फिर आपको डेंटल सर्जरी करवानी पड़ेगी। तो dental surgery is any of a number of medical procedures that involve artificially modifying dentition, in other words surgery of the teeth, gums and jawbone. कि जो रीजन है कि कुछ इन्फेक्टेड एरिया समझो कि जो टूथ काफ़ी उसका एक्सट्रैक्शन हो चुका है तो उसको जो है वो सर्जरी करके रिमूव भी किया जाता है। फिर कैप लगाई जाती है, वो भी ऑप्शन रहता है। रूट कैनाल TREATMENT का आपके पास ऑप्शन रहता है, तो वो भी सर्जरी आप करा सकते हैं। और कैविटीज़ वगैरह है तो वहाँ पे जो है वो प्रॉपर मटेरियल जो है वो फिल करके वो कैविटी को आप जो है वो अच्छे से बंद करवा सकते हैं, तो वो भी ऑप्शंस रहते हैं डेंटल सर्जरी के अंदर। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the dental infections. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करेंगे, iPhone यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.